हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class-12 chemistry NCERT chapter second में आज का जो टॉपिक है वो अपन चर्चा करेंगे percentage के बारे में, प्रतिशतता क्या है, और इसके तीन न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी चर्चा करेंगे। अब इसी प्रकार के जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन रहेंगे वो आप लोग फिर कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझेंगे परिभाषा, और जो प्रतिशतता होता है, percentage होता है, कितने प्रकार होता है, तो दो प्रकार होता है, भार अनुसार प्रतिशतता और एक द्रव्यमान के अनुसार प्रतिशतता, ठीक है ना। तो दोनों को समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो प्रतिशत का मतलब होता है कि 100 भागों में जितना विलेय पदार्थ की मात्रा उपस्थित होगी, ठीक है ना। जैसे आपने एक विलयन लिया है ना, उसका मात्रा है मान लीजिए 100 ग्राम, है ना, उस पे आपने विलेय पदार्थ मिलाया कितना, 5 ग्राम, तो जो 5% है उसकी प्रतिशतता कहलाएगी। मतलब 100 भाग में से जो 5 भाग है वो आपका विलेय पदार्थ, जिसे आपने ग्लूकोज मिलाया तो ग्लूकोज वो 5% कहलाएगा। मतलब 100 में से कितना भाग ग्लूकोज है, जैसे विलेय और विलायक है, दोनों मिलकर विलयन बनता है, तो टोटल जो ओवरऑल विलयन है उस विलयन में विलेय पदार्थ की मात्रा कितनी है, ये चीज प्रतिशतता कहलाती है। तो किसी विलयन के 100 भाग में उपस्थित विलेय पदार्थ की मात्रा प्रतिशतता कहलाती है, percentage जिसे इंग्लिश में बोलते हैं। कोई भी विलयन है उसके 100 भाग में, ठीक है ना, यह 100 भाग आयतन में, ऐसा भी परिभाषा लिख सकते हैं, किसी विलयन के 100 भाग आयतन में उपस्थित विलेय पदार्थ की मात्रा, किसी विलयन के 100 भाग आयतन में उपस्थित विलेय पदार्थ की मात्रा उस विलयन की या उस विलेय पदार्थ की प्रतिशतता percentage कहलाती है। क्लियर। यदि बात की जाए इनके प्रकार की, तो जो प्रतिशतता है दो प्रकार होता है, एक द्रव्यमान के आधार पर प्रतिशतता और एक आयतन के आधार पर प्रतिशतता। तो द्रव्यमान में क्या होगा, किसी विलयन के द्रव्यमान के अनुसार, द्रव्यमान के अनुसार 100 भागों में उपस्थित विलेय पदार्थ की मात्रा द्रव्यमान प्रतिशतता कहलाती है। और यदि बात की जाए आयतन प्रतिशतता, तो आयतन के अनुसार किसी विलयन में आयतन के अनुसार 100 भागों में उपस्थित विलेय पदार्थ की मात्रा आयतन प्रतिशतता कहलाती है। परिभाषा कोई कठिन नहीं है, ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा। फार्मूला जरूर आपको याद रखना है। जैसे द्रव्यमान प्रतिशतता का यदि फार्मूला, तो देखना है विलेय पदार्थ की मात्रा बटे विलयन का द्रव्यमान, जितना भी विलेय पदार्थ का द्रव्यमान रहेगा है ना, उस पर डिवाइड करेंगे किसका, विलयन के द्रव्यमान में, और फिर मल्टीप्लाई करेंगे 100 का, क्योंकि हम 100 भागों में टोटल निकाल रहे हैं ना, 100 भागों में कितना विलेय पदार्थ की मात्रा है। द्रव्यमान पर दिया है तो द्रव्यमान का फार्मूला लगाएंगे, यदि भार के अनुसार दे के रखा है तो भार का फार्मूला लगाएंगे। क्लियर है ना। तो यदि बात की जाए प्रतिशतता क्या है, तो किसी विलयन के 100 भागों में उपस्थित विलेय पदार्थ की मात्रा ही प्रतिशतता कहलाती है। द्रव्यमान के आधार पर तो द्रव्यमान किसी विलयन के द्रव्यमान के अनुसार 100 भागों में उपस्थित विलेय पदार्थ की मात्रा द्रव्यमान प्रतिशतता कहलाती है। आयतन प्रतिशतता तो किसी विलयन में आयतन के अनुसार 100 भागों में उपस्थित विलेय पदार्थ की मात्रा आयतन प्रतिशतता कहलाती है। फार्मूला तो विलेय पदार्थ का आयतन बटे विलयन का आयतन गुणे 100।
तो ये आपका जो बेसिक चीज है क्लियर है। अब इससे संबंधित चलिए न्यूमेरिकल क्वेश्चन करते हैं, आंकिक प्रश्न, ठीक है। तीन क्वेश्चन कराऊंगा मैं और तीनों क्वेश्चन को आप लोगों को कर लेना है, और यदि तीन क्वेश्चन आप कर लेंगे तो आसानी से किसी भी प्रकार का क्वेश्चन आप कर पाएंगे। चलिए तो देखिए पहला क्वेश्चन है दस परसेंट एनएओएच के दो सौ ग्राम विलयन में, अब देखिए विलयन की मात्रा देके रखी है ना, दो सौ ग्राम विलयन में एनएओएच की मात्रा की गणना करनी है। मतलब विलयन में एनएओएच कितना है इस पे प्रतिशत दे के रखा है, तो हमें केवल एनएओएच की मात्रा निकालनी है, ठीक है। तो चलिए हल करते हैं। दिया क्या है, दिया क्या है दस परसेंट यानी प्रतिशत सांद्रता दे के रखा है। प्रतिशत सांद्रता कितना दे के रखा है स्टूडेंट, दस परसेंट दे के रखा है, ठीक है ना। और आपका दो सौ ग्राम विलयन यानी आपके पास विलयन की मात्रा दे के रखा है, विलयन की मात्रा कितना दे के रखा है, दो सौ ग्राम, ठीक है, दो सौ ग्राम। तो हमको क्या निकालना है, एनएओएच की मात्रा निकालनी है, एनएओएच की मात्रा निकालना, क्वेश्चन मार्क्स कर दिया मैंने। अब आप फार्मूला लगाएंगे प्रतिशत सांद्रता का, प्रतिशत सांद्रता का क्या होता है फार्मूला, विलेय पदार्थ की मात्रा अर्थात एनएओएच की मात्रा बटे आपका क्या रहेगा, विलयन की मात्रा, विलयन की मात्रा और गुणे में आपका हंड्रेड रहेगा, ठीक है। तो यहां पर प्रतिशत सांद्रता सौ दिया है, एनएओएच की मात्रा दे के नहीं रखा है, विलेय पदार्थ एनएओएच की मात्रा है, और जो आपका विलयन है वो कितना आपके पास है, तो है आपका दो सौ गुणे सौ। यदि सौ से काटा जाए तो ये कट जाएगा, तो एनएओएच की मात्रा कितनी आएगी, एनएओएच की मात्रा कितनी आएगी, जी हाँ बताइए। तो यदि आप इसको इधर पक्षांतर करेंगे दस दूना बीस, तो बीस ग्राम आ गया, ठीक है ना। तो ये आ गया एनएओएच की मात्रा। अब यदि क्वेश्चन दिया होता कि बीस ग्राम एनएओएच, एनएओएच की मात्रा दे दिया जाता कि बीस ग्राम एनएओएच दो सौ ग्राम विलयन में एनएओएच की विलेय है, तो एनएओएच की प्रतिशत निकालिए, ठीक है ना, या प्रतिशत सांद्रता निकालिए, तो आप आसानी से निकाल सकते हैं। चलिए एक देख लेते हैं प्रतिशत सांद्रता से संबंधित क्वेश्चन। तो देखिए इस क्वेश्चन को 40 ग्राम H two S O four एक हजार मिली लीटर विलयन में उपस्थित है, तो विलयन की H two S O four की प्रतिशतता की गणना कीजिए। प्रतिशतता निकालनी है आपको, ठीक है ना, प्रतिशतता यानी percentage. तो फटाफट हल करते हैं डायरेक्ट। यदि मैं कहूं विलेय पदार्थ की मात्रा तो 40 ग्राम देके रखा है, ठीक है ना, जो भी दिया है उसको लिख ले, सिस्टम से हल करें। दिया है विलेय पदार्थ की मात्रा, विलेय पदार्थ की मात्रा कितना विलेय पदार्थ की मात्रा? तो है चालीस ग्राम, चालीस ग्राम है। ठीक है, विलयन की मात्रा की बात करूं, विलयन, विलयन की मात्रा, विलयन की मात्रा कितना है? तो एक हजार एम एल मिलीलीटर है। ठीक है ना, एक हजार एम एल है। हमको प्रतिशतता निकालना है तो फार्मूला लगा दो, प्रतिशत बराबर, प्रतिशत बराबर आपने क्या पढ़ा, विलेय, विलेय पदार्थ की मात्रा, विलेय की मात्रा डिवाइड बाय विलयन की मात्रा, विलयन की मात्रा गुणे आपका क्या रहेगा, हंड्रेड रहेगा। विलेय पदार्थ की मात्रा कितनी है, चालीस है, तो चालीस बटे एक हजार गुणे सौ, तो डबल जीरो से डबल जीरो क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, और एक जीरो से एक जीरो क्या हो गया, कैंसिल। आपके पास आया चार, और यही चार ग्राम जो है, सॉरी चार परसेंट, चार परसेंट आपका क्या आया, तो ये आया H two S O four की प्रतिशत मात्रा। ठीक है ना, देखिए कितना छोटा सा सॉल्व था, हमको H two S O four की प्रतिशतता की गणना करनी थी। तो आपके पास चालीस ग्राम था, वो विलेय पदार्थ की मात्रा है, एक हजार एम एल है वो विलयन की मात्रा है, और जो आपके पास ये percentage निकालना था वो आ गया चार परसेंट, अर्थात चालीस ग्राम जो है एक हजार एम एल विलयन में केवल चार परसेंट के बराबर है। ठीक है ना, तो ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। तो एक और आखिरी क्वेश्चन करते हैं, जो कि तीनों क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, आप लोग तीनों को तैयारी कर लेना है। इस क्वेश्चन में आपको समझना थोड़ा सा विलयन का मात्रा नहीं दिया है, ध्यान रखिएगा। तीस एम एल एथिल अल्कोहल दो सौ सत्तर एम एल जल में विलय है, विलायक दे के रखा है। थोड़ा सा समझना है कि तीस एम एल एथिल अल्कोहल दो सौ सत्तर एम एल जल में विलय है, मतलब विलायक की मात्रा दो सौ सत्तर एम एल है। थोड़ा सा घुमाया है क्वेश्चन, आपको समझना है, नहीं तो आप बिल्कुल कंफ्यूज हो जाओगे। विलेय की मात्रा यदि मैं कहूं, विलेय पदार्थ की मात्रा, विलेय पदार्थ की मात्रा, तो कितना विलेय पदार्थ की मात्रा तीस एम एल है, तो इतना तो आपने आसानी से कर लिया। अब इस पे विलायक की मात्रा देके रखी है, विलायक की मात्रा, विलायक की मात्रा कितना है, दो सौ सत्तर एम एल। हमें विलयन चाहिए ना, विलयन की मात्रा, तो विलयन क्या कहलाता है, विलयन की मात्रा हमेशा विलेय और विलायक मिलकर बनता है, मतलब तीस धन दो सौ सत्तर इक्वल थ्री हंड्रेड एम एल, मतलब जो टोटल विलयन है वो कितना है, तीन सौ मिलीलीटर है। अब हमको क्या निकालना है, प्रतिशत, प्रतिशत निकालना है, तो क्या पढ़ा आपने, विलेय पदार्थ की मात्रा, विलेय पदार्थ की मात्रा डिवाइड बाय क्या होता है, विलयन की मात्रा, है ना, विलयन की मात्रा इंटू वन हंड्रेड। चलिए विलेय पदार्थ की मात्रा कितना है, तीस बटे तीन सौ गुणे ये हो गया आपका हंड्रेड। इसको डिवाइड करो डबल जीरो डबल जीरो और तीन एक कम तीन दहम दस, कुल मिलाकर कितना आया दस परसेंट। तो इस प्रकार से जो आपके पास तीन आंकिक प्रश्न है तो आसानी से बन जाने चाहिए। अब किसी भी प्रकार से यदि क्वेश्चन आ जाता है तो आशा करता हूं बन जाएगा। जैसे देके रखा है विलेय पदार्थ की मात्रा, यदि एक क्वेश्चन मैं आपसे कहूं, ठीक है ना, मैं यदि कहूं कि 80 ग्राम, 80 ग्राम शक्कर, ठीक है ना, शक्कर यदि बात करूं शक्कर, ठीक है, आपके पास 320 ग्राम जल में विलेय, किसमें, जल में विलेय, तो percentage निकालो, निकाल सकते हो जी हाँ। यदि मैं आपसे कहूं प्रतिशत, तो प्रतिशत कैसे निकालोगे? विलेय पदार्थ की मात्रा कितनी है 80, जल का मान कितना है 320। अब ये जल है ना, ध्यान रखिएगा जल है मतलब विलायक है, इस पे घुला हुआ है, मतलब ये जब ये इस पे घुलेगा तो मिल करके कितना हो जाएगा 400, यानी विलयन टोटल बनेगा 400, 400 M L into hundred double zero double zero और चार दूना आठ, यानी कितना आया 20%। तो इस प्रकार से कोई भी क्वेश्चन आ जाए ना, और अपने से भी क्वेश्चन बना सकते हो, प्रतिशतता से संबंधित किसी भी प्रकार का क्वेश्चन आए तो आपसे अब बन जाने चाहिए, ठीक है। तो स्टूडेंट यहीं तक आज का ये वीडियो, ठीक है, और अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना, वेरी इंपॉर्टेंट है, और अच्छे से तैयार भी कर लेना, नोट्स भी बनाते चलो आप लोग, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन पे ग्रुप का लिंक होगा, व्हाट्सएप ग्रुप का, जिसको जुड़ना है जुड़ सकते हैं, वहां पर मैं अपना जो भी नोट्स है शेयर करता रहता हूँ, ठीक है। तो फिर चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।